नमस्कार दोस्तों, Hindi ChessBase India channel पर मैं niklesh jain आप सभी का हार्दिक अभिनंदन करता हूं। दोस्तों, चेसएबल मास्टर टूर्नामेंट का सेमीफाइनल का मुकाबला शुरू हो चुका है और कल सबसे ज़्यादा रोमांचक मुकाबला तब हुआ जब Magnus Carlsen और डिंग लीरेन आमने सामने थे। हम सभी जानते हैं कि दोनों के बीच कड़ी प्रतिस्पर्धा है। प्रतिस्पर्धा तो अपनी जगह है, लेकिन Magnus Carlsen ने कल कुछ ऐसा किया जिससे उन्होंने पूरी दुनिया भर के शतरंज खिलाड़ियों का दिल जो है वो जीत लिया है। जी हाँ, विश्व चैंपियन Magnus Carlsen वैसे भी इस कोविड की परिस्थिति में ही खुद से ही वो Magnus Carlsen लीग लेकर के आए, जहां पर एक मिलियन डॉलर की पुरस्कार राशि है। तो इतने बड़े स्तर पर उन्होंने चेस को प्रमोट करने का डिसाइड किया और किसी ने ये काम नहीं किया, तो कार्लसन खुद सामने आए थे। तो एक तो ये पहले ही वो काम कर चुके हैं। दूसरा, इस ऑनलाइन टूर्नामेंट को फेयर बनाने में कल उन्होंने जो योगदान दिया वो वाकई वाकई हमेशा याद किया जाएगा Magnus Carlsen के नाम से। क्या हुआ कल? सबसे पहले जैसे ही दोनों के बीच मुकाबले शुरू हुए, छह मुकाबले करीब करीब खेले जा रहे हैं रैपिड के। जैसे ही मुकाबला शुरू हुआ, पहला मुकाबला, तो आप ये जो पोजीशन देख रहे हैं ये उस मुकाबले की पोजीशन है। इसमें Magnus Carlsen जो है व्हाइट पीसेस से खेल रहे थे और काले पीसेस से खेल रहे थे, मतलब ब्लैक पीसेस से डिंग लीरेन खेल रहे थे। पोजीशन ड्रॉ थी, लेकिन यहाँ पर डिंग लीरेन का कनेक्शन जो है वो टूट गया, मतलब इंटरनेट कनेक्शन ब्रेक हो गया और डिंग लीरेन इसकी वजह से टाइम में लॉस हो गए और मैच हार गए। तो आ, पहले तो मैं देखता हूँ, दिखाता हूँ आपको कि पोजीशन ड्रॉ क्यों थी। जैसे कि फॉर एग्जांपल आप देख सकते हो कि व्हाइट का पॉन यहाँ पे आगे जा रहा है, पर ब्लैक के पास यहाँ पे क्वीन साइड में तीन पॉन है, तो टू वर्सेस थ्री है। तो अगर थोड़ी देर हम कंटिन्यू करेंगे तो ब्लैक के पास भी एक पास्ट पॉन होगा। तो फॉर एग्जाम्पल अगर गेम को आगे बढ़ाएं तो एफ फाइव, अब व्हाइट अगर पुश करता है ए सिक्स तो G five, F G five, G five, now A seven, F four, G into F four, G into F four. अब आप किंग बी सेवन ले जा सकते हो ए एट पे बनाने के लिए, तो F three, queen take, rooks take, king take and now king G three. और किंग इतना दूर है किंग बी सेवन की आप उसको पॉन को कंट्रोल नहीं कर पाओगे। Rook B two, pawn F two, ज़्यादा ज़्यादा king C six, king G one, और यहाँ पर आपको देखिए क्वीन बनने के बाद ये मुकाबला यहाँ पर ड्रॉ हो जाएगा। तो ये ड्रॉ हो रहा था, लेकिन इस पोजीशन पर इंटरनेट कनेक्शन टूट गया डिंग लीरेन का और डिंग लीरेन यहाँ पर एक शून्य से पीछे हो गए। और अब बात आती है वो कि Magnus Carlsen ने अगले मुकाबले में क्या किया और वो क्या सोचते हैं डिंग लीरेन के बारे में। तो उसके बाद शुरू हुआ दूसरा मुकाबला। अब जब दूसरा मुकाबला शुरू हुआ तो ये क्लियर हो गया था कि डिंग लीरेन टाइम की वजह से हार गए, इंटरनेट की वजह से हार गए हैं। अब यहाँ पे मुकाबला शुरू हुआ और डिंग लीरेन व्हाइट पीसेस से खेल रहे थे। देखिए मुकाबला कैसे शुरू होता है। C four, E six, G three, queen G five, bishop G two. यहाँ पर Magnus Carlsen खेलते हैं क्वीन इंटू डी टू। अब आप सोच रहे होंगे कि कार्लसन का माउस स्लिप हो गया क्या, कि कार्लसन ऐसा चाल कैसे खेल सकते हैं। सबको लगा कि शायद माउस स्लिप हो गया या कुछ हो गया हो जो उस समय लाइव देख रहे थे। क्वीन इंटू डी टू यहाँ पर डिंग लीरेन ने माना और यहाँ पर कार्लसन ने रिजाइन कर दिया।
बाद में लगा कि क्या माउस स्लिप हुआ, क्या हुआ, पर कार्लसन ने जो बाद में बताया उससे सबकी जो है आंखें खुली रह गई और उनके प्रति सम्मान जो है वो वाकई बहुत ज़्यादा बढ़ गया। मैं पर्सनली भी जो फील करता हूँ कि कार्लसन ने ये जो काम किया है वाकई इनक्रेडिबल है। कार्लसन ने क्या कहा? कार्लसन ने कहा कि मैं डिंग लिरेन की एक खिलाड़ी के तौर पर, एक प्रतिद्वंदी के तौर पर, एक इंसान के तौर पर बहुत ज़्यादा इज्जत करता हूँ और यही सही तरीका था उनके साथ जो है ईमानदारी के साथ खेल को आगे ले जाने का। इसीलिए कार्लसन ने खुद से ये मैच दे दिया ताकि जो कार्ल वो पिछला मैच डिंग लिरेन हारे थे वो स्कोर जो है बराबर हो जाए। हालांकि इसके बाद भी कार्लसन ने इस पहले राउंड को जीत लिया। उन्होंने छः मैचों की जो सीरीज़ थी उसको साढ़े तीन ढाई से जीतकर पहले दिन बढ़त बना ली है। बेस्ट ऑफ थ्री के सेमीफाइनल है, बट मुझे नहीं पता कि Magnus Carlsen इस टूर्नामेंट में अच्छा करेंगे, फाइनल जाएंगे नहीं जाएंगे, लेकिन आज मेरी नज़रों में वो सही मायनों में विश्व चैंपियन हैं और यही उनके प्रति बेहद बड़ा सम्मान है कि जिस तरह से उन्होंने दिखाया कि ईमानदारी और एक आप कह सकते हैं कि आ, आ, खेल में एक अलग ऊंचाइयों पर ले जाने की कोशिश जो Magnus Carlsen ने की है वो वाकई इनक्रेडिबल है। Magnus Carlsen, आपको बहुत बहुत बधाई हो एक खेल भावना को विश्व में एक नए स्तर पर पहुंचाने के लिए, क्योंकि आप प्रेरणा है दुनिया भर के शतरंज खिलाड़ियों के, नवीन खिलाड़ियों के, नए खिलाड़ियों के, जिन्हें शायद लगता है कि शतरंज में जीत ही सबसे बड़ी है, पर आपने दिखाया जीत सबसे बड़ी नहीं है, ईमानदारी सबसे बड़ी है। So thank you, thank you Magnus Carlsen. दोस्तों, उम्मीद है आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। पसंद आया हो तो लाइक और शेयर करना ना भूलें और देखते रहिए ChessBase India. ChessBase India के लिए मैं niklesh jain, जय हिंद।
तो उम्मीद है आपको हमारे वीडियो पसंद आए होंगे। अपने सुझाव हमें जरूर दें और याद रखें शतरंज की हर छोटी बड़ी खबर के लिए जुड़े रहें ChessBase India चैनल से। जी हाँ, चाहे वो खिलाड़ियों के इंटरव्यू या फिर वो खेल का विश्लेषण, ChessBase India हमेशा आपके लिए खबरें लाएगा सबसे तेज, सबसे जल्दी। सब्सक्राइब करें Hindi ChessBase India channel को। अगर आप यूट्यूब पर देख रहे हैं तो सब्सक्राइब करें और साथ ही साथ बेल आइकॉन दबाना ना भूलें दोस्तों, क्योंकि इसी से मिलेंगे आपको सारे नोटिफिकेशन। फेसबुक पर देख रहे हैं तो जरूर लाइक और शेयर करना ना भूलें।